तपती धूप, कड़कती बिजली और तेज बारिश में भी वो हार नहीं मानता। सुबह से लेकर शाम तक कितना थक जाता है, फिर भी आराम नहीं मांगता। रात को देर से सोता और सुबह जल्दी उठ जाता है, फिर भी वो नींद नहीं मांगता। वो रुक जाए तो थम जाओगे आप, इसलिए वो किसान कभी छुट्टी नहीं मांगता। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं ऐसे व्यक्तित्व की जिनको आपने अक्सर एक युवा नेता के रूप में देखा है। अक्सर वो एक नेता के साथ साथ एक जागरूक किसान भी है। आज हम आपसे मिलवाने जा रहे हैं किसान क्लब के उप प्रधान harpreet singh virk से।
नमस्कार, मैं अनुज रमन स्वागत करता हूं आपका bhartone न्यूज़ में। आज हम बात कर रहे हैं agriculture को लेकर और हमारे साथ मौजूद हैं किसान क्लब के उप प्रधान harpreet singh virk जी। आइए उनसे जानते हैं कि आजकल की जो agriculture है उसके अंदर क्या चीज़ देखने को मिली है, क्या नया देखने को मिला है। और ख़ासकर बात करेंगे आज जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है वो है अपने agriculture में, यानी हरियाणा के agriculture में और राजस्थान के agriculture में किस प्रकार का डिफरेंस है। हरप्रीत जी, आपका स्वागत है bhartone पर।
हाँ, धन्यवाद जी आपका अनुज जी।
सर, क्या डिफरेंस है खासकर आपको जो देखने को मिला, आपने भ्रमण किया वहाँ पे जाके राजस्थान की agriculture को देखा, क्या डिफरेंस है सर खासकर?
मैं अभी पिछले हफ्ते अपने दोस्तों के साथ राजस्थान और कुछ एरिया मध्य प्रदेश में जाके आया हूँ।
जी।
तो वहाँ पे जैसे agriculture का तो हमारे जो विरासत में हमारे को मिली हुई है जो खेती बाड़ी है, तो उस उससे हम हमारे को मेरा शौक़ भी है और मैं एक अवार्डेड फार्मर भी हूँ।
जी।
तो इन सारे जितने भी हमारी icar के इंस्टीट्यूट हैं, स्टेट गवर्नमेंट के हैं, तो मैं उनसे भी जुड़ा हुआ हूँ। तो मैं काफ़ी पीछे भी मेरे मन में था, तो मैं अब की बार फिर काफ़ी टाइम बाद राजस्थान जब गया तो वहाँ पे आजकल जो था कि मक्की की फसल आई हुई है मंडियों में, और सोयाबीन थोड़ा आगे जाएं अगर एमपी की तरफ, एमपी टच एरिया था जो, जैसे झालावाड़ था, तो मैं उधर भी गया था। उससे पहले मैं इधर भीलवाड़ा भी गया था, हम जयपुर भी गए थे, तो किशनगढ़ के पास भी देखा हमने कुछ एरिया। तो काफ़ी मतलब कुछ दो चार मंडियाँ ऐसी है जो मेरे अभी नाम भी याद नहीं है जो हम गए थे।
जी जी।
तो उसमें देखें अगर हम तो वहाँ के जो किसानों, अब की बार किसानों का कुछ नुकसान भी हुआ है। जब हम किसानों से जाके फील्ड के एरिया में जाके मिले उनको, तो उनको उन्होंने बताया हमारे को कि उनका अब की बार बरसात की वजह से एक तो फसल फसल कम हुई थोड़ी, और दूसरा फसल में वो क्वालिटी भी नहीं बन पाई जो पहले जैसी क्वालिटी होती थी। जब हम पहले जाते थे तो पहले मक्का इतना अच्छा और इतना मोटा दाना और इतना बढ़िया अच्छी क्वालिटी थी, उसका रेट भी अच्छा था। तो अब की बार क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं है मक्के की राजस्थान के अंदर, और यील्ड भी कम है और रेट भी थोड़ा उनको दिक्कत आ रही है। तो किसानों का नुकसान तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हुआ है, मगर फिर भी ओवरऑल अगर देखें तो किसान बहुत मेहनती हैं, बड़ी हिम्मत से हमने देखा उनको वहाँ पे मक्का की खेती कर रहे हैं, सोयाबीन की कर रहे हैं, वो मूंगफली की कर रहे हैं। और इसके अलावा वहाँ पे कुछ एरियाज अगर हम जाएं, अगर हम कोटा भी गए थे, कोटा की मंडी के अंदर हमने देखा बहुत बड़ी मंडी है कोटा की। तो कोटा की मंडी के अंदर हमने वहाँ पे धान बहुत होता है बढ़िया, वहाँ पे ग्यारह इक्कीस भी होती है, वहाँ पे ये अपना ये पंद्रह सौ नौ भी होती है, वहाँ पे एक सुगंधा धान होती है वो भी होती है बहुत अच्छी।
जी।
और उनके पास एक वैरायटी थी मुच्छल, जिसको हम चौदह सौ एक भी बोलते हैं। तो बहुत अच्छी क्वालिटी की और बहुत बढ़िया उनकी फसल होती है, वहाँ पे बहुत अच्छे दाम मिल रहे हैं। आज से दस साल पहले वहाँ पे दाम भी अच्छे नहीं थे, तो अब जब हमने देखा जाके अब जैसे जो दाम हमारे हैं, पहले तो वहाँ पे पाँच सौ चार सौ रुपये का फ़र्क होता था, रेट का डिफरेंस होता था। तो लोग वहाँ से ले आके करनाल डिस्ट्रिक्ट में, कैथल डिस्ट्रिक्ट में जो उनको नज़दीक लगता था वहाँ पे वो बेचते थे, दिल्ली की नरेला मंडी में बेच के जाते थे। तो अब की बार हमने देखा वहाँ पे कोटा के अंदर ही राइस शेलर बहुत लग गए हैं, तो वहाँ पे भी उनकी धान के अच्छे भाव उनको मिल रहे हैं।
जी जी।
हाँ, तो इसके अलावा हम आगे झालावाड़ मंडी थी, वहाँ भी गए, उससे आगे भी मतलब और बहुत अच्छा कुछ देखने को मिला।
हम्म।
मतलब वहाँ के किसान जो हैं मतलब मेहनती हैं, तो पानी की भी वहाँ पे हमने देखा जैसे पानी के बड़े बड़े कुएँ बने हुए हैं, तो वो पानी की थोड़ी समस्या तो है ही है वहाँ पे, पथरीला एरिया है, तो वो कुएँ बना देते हैं वहाँ पे। एक छोटे उन्होंने अपने कईयों ने इंजन लगा रखे हैं, कईयों ने जेट पंप लगा रखे हैं, कईयों ने जनरेटर लगा रखा है। तो वो उनके जो वहाँ पे कुएँ हैं, तो जैसे ही वो कुओं में पानी भर जाता है उसके ऊपर वो मोटर लगा के पानी की सिंचाई कर लेते हैं। उसके बाद फिर वो क्या काम करते हैं कि वो कुआं जब खाली हो जाता है फिर वो उसको छोड़ देते हैं। वो पाँच सात घंटे बाद फिर वो रिस रिस के पानी आके उसमें, तो फिर ऑटोमेटिक फिर वो भर जाता है प्राकृतिक उसमें।
हम्म हम्म हम्म,
तो वो उनका पानी का तरीका अलग है, मेहनत बहुत लगती है, पाइप लगा के आगे से आगे पानी देते हैं।
जी जी।
हमारे यहाँ पे तो पानी की लोग वैल्यू नहीं समझते, क्योंकि यहाँ पे बहुत, यहाँ तो फ्लड इरिगेशन बहुत करते हैं लोग।
हम्म हम्म
कहीं ना कहीं हमारे को उनसे भी ये सीखना चाहिए, पानी की जो वैल्यू है तो वो वहाँ जहाँ पानी कम होता है वैल्यू भी वहीं होती है।
जी जी।
तो हमारे एरिए में तो यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा फ्लड इरिगेशन करते हैं, तो हमारे को पानी अगर बचाना है तो हमें उनको उनकी तरफ ज़रूर उनसे मिलना चाहिए, उनको देखना चाहिए, उनके तरीके जो हैं, उनके परंपरागत तरीके जो हैं।
हम्म हम्म,
हमने देखा वहाँ पे बैल से हल हल बाहते हैं, वो हल से खेती करते हैं।
जी।
तो आज से जो जो हम सुनते थे कि आज से तीस साल पहले हमारे यहाँ पे बुज़ुर्गों ने हल चलाए हैं, तो वही हमने देखा कि वहाँ पे सेम आज से तीस साल पीछे जाएं तो आज वो भी प्राकृतिक खेती जो वो कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं।
जैसे कि आपने जाना कि जल संरक्षण के बारे में हरप्रीत जी ने आपको अच्छे से रूबरू कराया, साथ ही उनके agriculture का क्या स्टाइल है, किस प्रकार की मंडियां हैं, उन सभी से आपको रूबरू कराया गया। सर मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि यहाँ के इन्वायरमेंट में और वहाँ के इन्वायरमेंट में आपको क्या अंतर दिखाई देता है?
इन्वायरमेंट में तो इतना ज़्यादा फ़र्क है कि अभी हम जब पीछे वहाँ पे गए तो उन दिनों यहाँ पे बहुत फोग थी, स्मोक जिसको बोलते हैं, वो स्मैक जो थी वो दिल्ली तक जिसकी चर्चा चल रही थी, बहुत उसका रोला भी होया, लोगों ने देखा भी।
जी। जी जी। बिल्कुल सर।
तो मतलब जब हम यहाँ से आंखों के अंदर जलन होती थी उस धुएं से जो वो फोग थी, तो कहीं ना कहीं मतलब जब हम वहाँ पे गए तो हमारे को वहाँ पे इतना शुद्ध वातावरण मिला, मतलब इतना वहाँ पे मन अच्छा लगा हमारे को, इतनी अच्छी सांस लेने में वहाँ पे जो ऑक्सीजन थी बहुत अच्छी थी। जब प्राकृतिक मतलब बीच बीच में आप इसमें डॉक्यूमेंट्री में देखोगे कि बीच बीच में कहीं इतनी अच्छी प्राकृतिक जगह थी कि वहाँ पे प्राकृतिक हवा, पानी, शुद्ध वायु जो थी वो मतलब हमारे को वहाँ पे मिली। उसके अलावा जो था हमने वहाँ पे लोगों का रहन सहन देखा, बड़ा एक सिंपल जो तरीका था, जिनके हम हम एक दो किसानों के घर पे भी गए, जिनके किसानों के घर पे जाके हमने दोपहर का जो भोजन किया तो बड़े अच्छे तरीके से जो उनका परंपरागत तरीका था वो क्या था कि वो नीचे बैठ के चटाई के ऊपर बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने हमारी आओ भगत की और हमारे को जो भोजन करवाया, हमारा मन बहुत अच्छा लगा। मैं उनका सबका धन्यवाद करता हूँ जिन लोगों ने हमारे वहाँ पे इतना अच्छा हमारे को कोऑपरेशन दी, हमारा सहयोग किया।
जहाँ हरियाणा सहित दिल्ली के अंदर भी इन्वायरमेंट को लेकर बहुत ज़्यादा चर्चाएं हो रही हैं, ऐसे में राजस्थान अपने आप में एक विषय बना हुआ है शुद्ध क्वालिटी का। एयर की क्वालिटी इतनी बढ़िया है। अभी तो जैसे दिल्ली की बात करें, कुछ दिन पहले सुर्खियों में खबरें आई थी कि वहाँ पे शुद्ध ऑक्सीजन मिल रही है। इसी मुकाबले में अगर देखा जाए राजस्थान के अंदर शुद्ध ऑक्सीजन है वो प्राकृतिक रूप से है। साथ ही हरप्रीत जी, मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि जो दलहन की फसलें हैं, जो दालें वगैरह हैं, वहाँ पे क्या डिफरेंस है हमारी फसलों के मुकाबले, क्या कुछ नया है वहाँ पे देखने को?
देखिए वहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि धान की खेती जो जैसे कोटा एरिया है वहाँ पे पानी बहुत बढ़िया, वहाँ चंबल नदी निकलती है तो वहाँ पे धान की खेती अच्छी होती है।
जी। जी।
और इसके अलावा जो है अपना वहाँ पे सोयाबीन अच्छी होती है। वहाँ पे दालों की अगर बात करें हम तो दालों में हमने देखे वहाँ पे चने अच्छे होते हैं, बहुत बढ़िया अच्छी क्वालिटी के चने होते हैं। वहाँ पे मसूरी की दाल होती है, मूंगी की दाल होती है, जो माँ की दाल होती है, उड़द की जिसको बोलते हैं हम काली दाल, वो बहुत अच्छी होती है वहाँ पे। हमने कुछ एरिया में गन्ना भी देखा वहाँ पे बहुत बढ़िया। तो फसलें तो मतलब बहुत हैं वहाँ पे।
जी।
तो वहाँ पे आलू भी हमने देखा है।
जी।
तो वहाँ सब्जी में अगर देखें तो टमाटर भी बहुत देखा हमने, खीरा देखा वहाँ पे।
तो मतलब काफ़ी है मतलब देखो वहाँ पे जो कुछ एरिया, ये नहीं कि सारा राजस्थान ही रेगिस्तान है, मगर वहाँ पे भगवान की इतनी कृपा है कि जो एरिया डेवलप है वो बहुत अच्छे तरीके से लोग हमारे को देख के खेती करते हैं। मगर कुछ एरिया ऐसा भी है कि जो बहुत पिछड़ा हुआ एरिया है, जो मतलब पिछड़ा मतलब ये नहीं कि वो लोग पिछड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं उनकी जो खेती का तरीका है वो पुराना, आज से जो तीस साल पहले वाला है, आज वो वो खेती का तरीका है उनका।
जी। इसी प्रकार की और भी हस्तियों से मिलते रहेंगे। आप देखते रहिए bhartone न्यूज़।